आज के हमारे चैप्टर का नाम है मैटर अराउंड अस। तो हम पढ़ते हैं क्या क्या आता है इसके अंदर। Matter, we see a variety of things around us. अब मैटर क्या होता है? जो चीज़ें जिनको हम अपने आसपास देखते हैं, बहुत अलग अलग तरह की चीज़ें होती हैं जिनको हम अपने एनवायरनमेंट में या अपने आसपास देखते हैं। All the things around us are composed of matter. अब जितनी भी चीज़ें हमारे पास प्रेजेंट हैं, जो भी चीज़ें हैं, वो एक चीज़ से बनी होती है जिसे हम बोलते हैं matter. Anything that occupy space and has mass is known as matter. अब कोई भी चीज़ जिस जो जगह घेर रहा है, जो स्पेस ले रहा है या जिसका कुछ वज़न है, मास है, उसको हम मैटर बोलते हैं। अब जैसे कि एग्जांपल हम ले सकते हैं ball, table, water, air etcetera are matter. अब जैसे कि बॉल है, बॉल का भी कोई वेट होता होगा और अगर हम उसे कहीं पर रखते हैं तो वो उस जगह को ऑक्यूपाई करती है, तो वो हमारा एक मैटर होता है। All matter is made up of tiny particles called molecules. अब जितने भी हम, जो हमारा मैटर है वो हमारा छोटे छोटे टाइनी पार्टिकल से बना होता है जिनको हम मॉलिक्यूल्स बोलते हैं। अब molecule is a smaller unit of a substance that has all properties of the substance. अब जो मॉलिक्यूल होता है यानी कि मैटर जिस चीज़ से बना होता है, सबसे पहली बात तो बहुत टाइनी पार्टिकल होते हैं, दूसरा उसके अंदर हर प्रॉपर्टी होती है उस सब्सटेंस की यानी कि उस चीज़ की। Molecules are made up of still smaller units called atoms. अब जो मॉलिक्यूल्स हैं वो भी किसी एक छोटी यूनिट के बने होते हैं जिसको हम बोलते हैं atoms. Atoms are the building blocks of the matter. अब जो एटम्स है वो हमारे बिल्डिंग ब्लॉक्स यानी कि उसी से हमारी जो मॉलिक्यूल है वो बना हुआ है, यानी कि जो हमारा मैटर है वो मॉलिक्यूल का बना है और जो मॉलिक्यूल है वो हमारा एटम का बना हुआ है। तो एटम हमारा सबसे बेसिक चीज़ हो गई जिससे हमारा कोई भी सब्सटेंस बना है। Arrangement of molecules in matter. अब एक मैटर के अंदर, एक चीज़ के अंदर उन मॉलिक्यूल्स की अरेंजमेंट कैसे है, यानी कि वो किस तरीके से प्रेजेंट होते हैं उसके अंदर। According to the arrangement of molecules in a matter, it is classified into three states, solid, liquid and gas. अब जैसे जैसे हमारा जो मैटर है, मैटर की जो मैटर के अंदर जो मॉलिक्यूल्स की अरेंजमेंट है उसके बेसिस पर हमने उसे थ्री स्टेट्स के अंदर डिवाइड किया हुआ है, जैसे कि सॉलिड, लिक्विड और gas. In different states of matter molecules are arranged in different manner. अब इन तीनों स्टेट्स में अलग अलग तरीके से मैटर की अरेंजमेंट होती है। जैसे कि सबसे पहले हम पढ़ेंगे सॉलिड के बारे में। Solids, in solids the molecules are packed together very closely. अब जैसे कि हम यहाँ साइड में फ़ोटो में देख सकते हैं कि कैसे इसके अंदर जो हमारे मॉलिक्यूल्स है वो एक दूसरे से एकदम टाइटली यानी बिल्कुल चिपक के पैक हुए हुए हैं, बिल्कुल भी स्पेस नहीं है या फिर यहाँ पर बहुत कम स्पेस है। There is very little space between them. वही बात कि इनके बीच में बहुत कम स्पेस है।
These molecules have strong force of attraction between them due to which they can not move much. अब इनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो इतना ज़्यादा है कि वो मूव नहीं कर पाते या, या फिर वो बहुत ही लिटल मूव कर पाते हैं। So solids have definite shape and definite volume. तो इसलिए जो सॉलिड्स होते हैं उनकी जो शेप होती है और उनका जो वज़न होता है या वॉल्यूम होता है वो डेफिनेट यानी कि एक, अ, पर्टिकुलर एक अमाउंट होता है। जैसे कोई वन के जी की चीज़ है और वो सॉलिड में है, सपोज़ कोई रॉक है तो उसका वेट उतना ही होगा क्योंकि उसके अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो एक दूसरे के साथ बहुत स्ट्रांगली पैक्ड हैं। They can not, sorry, so solids have definite shape and definite volume. They can not flow, वो बह नहीं सकते क्योंकि वो, अ, सॉलिड स्टेट में सॉलिड स्टेट में है तो उसके जो पार्टिकल्स हैं वो मूव नहीं करेंगे, तो इसलिए वो एक जगह पर पर्टिकुलरली फिक्स रहेंगे। Salt, sugar, table, chair and books are some solids. अब इसके एग्जांपल्स क्या हैं, जैसे सॉल्ट। अब सॉल्ट देखने में तो हमें दिखता है कि हाँ हम उसको किसी भी कंटेनर में डालें वो शेप ले लेगा, लेकिन अगर हम उसके पर्टिकुलर किसी एक पार्टिकल को उठा के देखें तो उसकी शेप और उसकी, अ, वॉल्यूम फिक्स होती है। ऐसी टेबल, चेयर, बुक या कोई भी चीज़ हमारे इन्वायरमेंट में जो सॉलिड, सॉलिड चीज़ है, जैसे कि हमारा मोबाइल हो गया, उन सब की वॉल्यूम और, अ, शेप फिक्स रहती है। नेक्स्ट आता है liquids. In liquids the molecules are not so closely packed. अब जो मॉलिक्यूल्स होते हैं लिक्विड के अंदर वो उतने क्लोजली पैक्ड नहीं होते, जैसे कि हमने सॉलिड में पढ़ा उसके अंदर तो बिल्कुल टाइटली पैक्ड होते हैं, बट इसके अंदर थोड़ा सा कम, यानी कि वो थोड़े से थोड़े से फ्री होते हैं, यानी कि थोड़ी सी मूवमेंट हो सकती है। They have space between them, उनके बीच में स्पेस भी होती है। The force of attraction between the molecules is less as compare to solids. अब इनके पार्टिकल्स के बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो कम होता है अगर हम सॉलिड से कंपेयर करें तो। That is why liquids can flow, इसलिए जो हमारा लिक्विड होता है वो फ्लो कर सकता है, जैसे कि वाटर हो गया, कोई भी जूस हो गया, तो ये सारे लिक्विड आते हैं तो ये फ्लो कर सकते हैं। They take the shape of the container in which they are kept. ये उस कंटेनर की शेप ले लेते हैं जिसके अंदर हम उसे डालते हैं। जैसे कि हमने किसी, जैसे हमने पानी को बॉटल से ग्लास में डाला तो उन्होंने ग्लास की शेप ले ली, अगर हम उसको बकेट में डालेंगे तो वो बकेट की शेप ले लेगा, यानी कि हम उसको जिस भी चीज़ के अंदर पोर करेंगे वो उसकी शेप ले लेगा। They take the shape of the, so liquids do not have definite shape but they have definite volume. इसका क्या मतलब हुआ कि उनकी शेप तो डेफिनेट नहीं है क्योंकि वो जिस कंटेनर में जा रहे हैं उसका शेप ले रहे हैं, लेकिन उनकी जो वॉल्यूम है वो उतनी ही रहेगी। जैसे कि हमने एक कप वाटर को, चाहे तो हम उसे कप में डालें या हम उसको बकेट में डालें, उसका वॉल्यूम उतनी ही रहेगी लेकिन उसकी बस शेप चेंज होगी। Oil, water and juice are some of the liquid. अब इसके एग्जाम्पल क्या है, ऑयल, वाटर और जूस।